Hi everyone, welcome back to GEEKS IDEA. This is the series on modern history. हम पार्टीशन ऑफ बंगाल पढ़ रहे थे, किस तरह से उसको आहिस्ता आहिस्ता से रिप्रेस किया गया by various government act, sedition charges लगाए गए, प्रेस गैग किया गया और किस तरह से एक्सट्रीमिस्ट्स को बाल गंगाधर तिलक को जेल दी गई, लाला लाजपत राय बाहर चले जाते हैं और इस तरह से मूवमेंट क्या हो जाती है, लीडरलेस हो जाती है। तो जब लीडरलेस हो जाएगी मूवमेंट तो यूथ जो किन के पीछे चल रहा था, एक्सट्रीमिस्ट्स के पीछे। अब एक्सट्रीमिस्ट लीडर कोई रहा नहीं इनको लीड करने के लिए, तो इन्होंने आर्म्स उठा लिए, ये वायलेंस की तरफ चले गए। इन्होंने बोला जो हम पे अत्याचार कर रहे हैं उनको हम मिटा देंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई मजिस्ट्रेट कोई गलत काम कर रहा है, पुलिस ऑफिसर कोई गलत काम कर रहा है, तो उन पे अटैक्स हो जाएंगे, यानी कि वायलेंस अब आ जाता है इंडियन नेशनल मूवमेंट में, जिसको रेवोल्यूशनरीज एक्टिविटीज़ या मिलिटेंट नेशनलिज्म बोला जाता है। इससे पहले भी कुछ एक्टिविटीज़ हुई थी, लेकिन जब पार्टीशन ऑफ बंगाल हो जाता तो मेन सेंटर बन जाता है बंगाल फिर REVOLUTIONARY ACTIVITIES की। बंगाल में एक्टिविटीज़ हो जाती है, वायलेंट एक्टिविटीज़ महाराष्ट्र में हो जाती है, इसी तरह पंजाब में भी हो जाती है, फॉरेन में भी हो जाती है, क्योंकि जब यहाँ पे प्रेस बैन हो जाता है, सेडिशन चार्जेस लगाए जाते हैं, फिर यहाँ के लोगों के पास, लीडर्स के पास कोई चारा नहीं रह जाता, वो फॉरेन में अपनी इंडियन नेशनल मूवमेंट चलाने लगते हैं, तो वहाँ पे भी फिर एक्टिविटीज़ हो जाती है। तो आज हम डिस्कस करेंगे बंगाल में कौन कौन सी एक्टिविटीज़ हो रहे हैं, कौन कौन से लीडर्स थे और कौन सी ऑर्गेनाइजेशन उन्होंने बनाई है, जो कि जेकेएसएस भी पूछ सकता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को जितना हो सके लाइक और शेयर कीजिए। REVOLUTIONARY groups बनाए गए Midanpore में बाय जितेन Jnanendranath Basu, ये नाम आपको याद रखना है। इसी तरह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है बंगाल की एक्टिविटीज़ में Anushilan Samiti, जो कब बनाई गई थी, 1902 में Promotha Mitter के द्वारा। इसके साथ कौन थे, Jatindranath Banerjee, Barindra Kumar Ghosh. ये जो Barindra Kumar Ghosh विद Bhupendranath Dutta, ये Yugantar weekly बनाते हैं, जिसमें ये लिखते हैं अंग्रेज़ों के खिलाफ। ये मैंने आपको न्यूज़पेपर्स में भी बोला होगा। Secret societies बनाई जाती है by Rashbehari Bose and Sachin Sanyal. Sachin Sanyal की एक बुक है बंदी जीवन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखना है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है बंदी जीवन किसकी बुक है। रासबिहारी बोस एक था और रासबिहारी घोष एक था। रासबिहारी घोष 1907 का आईएनसी सेशन का प्रेसिडेंट था और 1908 में भी यही प्रेसिडेंट होते हैं। ये रासबिहारी बोस है। ये आगे जाके हम देखेंगे किस तरह से इंडियन नेशनल आर्मी बनाने में मदद देता है या मेन रोल अदा करता है। Hemachandra Kanungo एक पर्सनालिटी होती है, एक लीडर होता है जो बाहर चला जाता है for military and political training. अब जब हथियार उठाने उसके लिए ट्रेनिंग होनी चाहिए, पॉलिटिकल ट्रेनिंग होनी चाहिए, मिलिट्री ट्रेनिंग होनी चाहिए, ये बाहर चले जाते हैं।
आपको पता है 1906 में पार्टीशन ऑफ बंगाल हो गया, ईस्टर्न बंगाल बनाया गया जिसके साथ आसाम भी था, वेस्टर्न बंगाल तो पता ही था जिसकी कैपिटल कलकत्ता रखी गई। तो Anushilan Samiti ये जो बनाई गई ये दोनों जगह काम करती है, यहाँ पे भी काम करेगी, यहाँ पे भी काम करेगी। तो ईस्टर्न ये जो वेस्ट ईस्टर्न बंगाल है, यहाँ पे जो पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर चुना गया था आफ्टर पार्टीशन वो था सर फुलर। तो इन्होंने बोला जब पार्टीशन होने वाला था तो हो गया, तो इन्होंने बोला हम अब अटैक्स करेंगे, तो सर फुलर पे अटैक किया गया, सर फुलर पे अटैक किया गया, ये 1907 की बात है। अब आगे जाके आप देखेंगे मेन एक्टिविटीज़ कौन हुई थी जिन पे फिर केस भी हो गया था। Alipore bomb conspiracy case. Alipore 1908 में एक बॉम्ब चलाया जाता है, किसको मारने के लिए? डगलस किंग्सफोर्ड को मारने के लिए। ये कौन होता है? British chief magistrate, British chief magistrate. इसको मारने के लिए एक बॉम्ब चलाया जाता है by Prafulla Chaki and Khudiram Bose, Prafulla Chaki and Khudiram Bose. इस कंस्पिरेसी को मुरारी पुकुर कंस्पिरेसी या मनिकटोला बॉम्ब कंस्पिरेसी भी बोला जाता है। मनिकटोला बॉम्ब कंस्पिरेसी इसलिए बोला जाता है, इस रोड पे, मनिकटोला रोड पे अरबिंदो घोष का घर भी होता था, इसीलिए इसको इस केस में अरेस्ट किया जाता है। उनको लगता है शायद इसकी भी लिंक इसमें है, लेकिन फिर सबूत नहीं मिलता तो इसको छोड़ दिया जाता है। प्रफुल्ला चक्की अपने आप को गोली मार देता है और खुदीराम बोस को फांसी की सज़ा दी जाती है। यहाँ पे डगलस किंग्सफोर्ड नहीं मरता है बल्कि इंग्लिश टू लेडीज मर जाती है। इसी बॉम्ब पे बाल गंगाधर तिलक ने बोला था ये एक मॉन्स्ट्रस एक्ट है, लेकिन ब्रिटिश ने हमारी पेशेंस पार कर दी। अब हर किसी ह्यूमन, हर किसी इंसान की पेशेंस लेवल होती है, जब वो पार कर दी ब्रिटिश ने ऐसे काम किए जिसकी वजह से हमारे पेशेंस लेवल ही पार हो गई, अब हमें ऐसे काम करने पड़ रहे हैं, उसी पे उसको जेल दी गई थी। यहाँ पे बॉम्ब बनाने वाला ग्रुप जो था उसका लीडर बोला गया Barindra Kumar Ghosh को, उसके साथ उल्लासकर दत्त दोनों को डेथ पेनल्टी दी गई, लेकिन वो लेटर कम्यूट कम कर दी गई और उनको लाइफ इन प्रिजन की सज़ा दी गई। यहाँ पे विटनेस बन गया था, उनके खिलाफ गवाही किसने दी थी? नरेंद्र गोसे ने या नरेंद्र गोस्वामी ने, जिसको इस सत्येंद्रनाथ बोस और कन्हैयालाल दत्त ने जेल में ही दाग दी गोली, इस और खात्मा हो गया उसका। ये था अलीपुर कंस्पिरेसी केस। बरह डकैती, बरह डकैती अभी हमने पढ़ा कि ईस्टर्न बंगाल भी है, वेस्टर्न बंगाल भी है, तो Anushilan Samiti दोनों जगह काम करेगी, यहाँ पे भी लीडर होना चाहिए, यहाँ पे भी लीडर होना चाहिए। तो ईस्टर्न बंगाल में यानी कि बांग्लादेश वाला एरिया, यहाँ पे लीडर बन गया कौन? पुलिन दास। इसको नाम रखा गया ढाका अनुशीलन, ढाका अनुशीलन। यहाँ पे था वेस्टर्न बंगाल में जो अनुशीलन था उसको वेस्टर्न Anushilan Samiti बोला जाता था। यहाँ पे लीडर बनाया गया था फिर लेटरली कौन? बगा जतिन। बगा जतिन का नाम था जतिंद्रनाथ मुखर्जी, जिसका फिर टाइटल दिया गया बगा जतिन, उसको प्यार से बगा जतिन बुलाया जाता था।
इसी ढाका अनुशीलन ने ये बारह डकैती की थी। 1909 में प्रोसिक्यूटर ए को गोली मार दी जाती है। 1910 में डिप्टी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को गोली मार दी जाती है। इस तरह से वायलेंस एक्टिविटीज़ उनके अंदर, ब्रिटिश के अंदर खौफ पैदा हो जाता है। हावड़ा गैंग केस 1910, हावड़ा गैंग केस 1910, हावड़ा शिवपुर कंस्पिरेसी केस भी इसको बोला जाता है। एक्चुअली क्या था, इंस्पेक्टर शम, शमसुल आलम एक पर्सन थे, वो बोलता था मैं ये केस एक ही, मैं ये सारी जो एक्टिविटीज़ होती है बंगाल में, कभी डकैती, कभी चोरी, कभी कुछ, कभी किसी को मार दिया जाता है, वो इस सारी एक्टिविटीज़ को एक ही केस के साथ लिंक करना चाहता था और सॉल्व करना चाहता था, इसीलिए उसको मार दिया गया। क्योंकि मेन ग्रुप कौन था वहाँ पे, Anushilan Samiti. जब उसको मार दिया जाता है, Anushilan Samiti के 47 रेवोल्यूशनरीज को या इससे रिलेटेड जो भी पर्सन होते हैं 47 पर्सनल्स को अरेस्ट किया जाता है, जिनमें मेन होता है जतीन्द्रनाथ मुखर्जी, जो लेटर बन जाता है वेस्टर्न बंगाल, वेस्टर्न Anushilan Samiti का लीडर। तो इसको जतीन्द्रनाथ मुखर्जी और नरेंद्रनाथ भट्टाचार्य को एक साल की सज़ा इस केस में हो जाती है। ये केसेस इसलिए क्योंकि यहाँ पे लोग जब इंसिडेंट हो गया उसके बाद कुछ लोगों को अरेस्ट किया गया, कुछ को सज़ा दी गई, इसलिए केसेस है मेन यहाँ पे पढ़ने पड़ रहे हैं। दिल्ली लाहौर कंस्पिरेसी केस 1912, यहाँ पे क्या हो जाता है, दिल्ली कंस्पिरेसी केस भी इसको बोलते हैं। लॉर्ड हार्डिंज जो कि वाइस रॉय थे, चांदनी चौक में इसका एक प्रोसेशन चल रहा था, एलिफेंट कार्ट था, यानी कि एलिफेंट पे ऊपर गद्दी जैसी बैठती थी जिसमें बैठा था, उस पर बॉम्ब चलाया जाता है। जो बॉम्ब चलाने वाले होते हैं उनका जो रेवोल्यूशनरीज होते हैं उनको लीड कौन करता है, Rashbehari Bose and Sachin Sanyal. Sachin Sanyal की बुक मैंने क्या उन बोली थी, बंदी जीवन। तो यहाँ पे वाइसरॉय लॉर्ड हार्डिंज जख्मी हो जाता है और इंडियन अटेंडेंट एक यानी कि रखवाला जो होता है इसका यहाँ पे प्रोसेशन में, तो वो मर जाता है, वो मर जाता है। ये है दिल्ली लाहौर कंस्पिरेसी केस 1912। वर्ल्ड वार फर्स्ट कब हो जाता है, 1914 से स्टार्ट 1919 तक, यानी कि 1912 इसके नज़दीक है। अब REVOLUTIONARY ACTIVITIES वर्ल्ड वार के नज़दीक पहुंच रही है। अब जिमरमैन प्लान है, जर्मन प्लॉट इसी वर्ल्ड वार वन से रिलेटेड है। यहाँ पे वर्ल्ड वार वन किसके बीच, यहाँ पे इंग्लिश यानी कि ब्रिटेन और फ्रांस मेन होता है वर्सेस जर्मनी और ऑस्ट्रिया वगैरह होता है। तो जर्मनी के साथ अंग्रेज़ों की ताल्लुक रिलेशंस खराब हो जाती है, इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं यहाँ के लोग। Yugantar पार्टी के लोग, जर्मनी में जो भी लोग होते हैं रेवोल्यूशनरी या नेशनलिज्म से, इंडियन नेशनलिज्म मूवमेंट के साथ, तो वो सिंपैथाइजर जो होते हैं उनसे बातचीत करके अरेंज करते हैं to import German arms and ammunition, क्योंकि वहीं से मिलेगा। वहीं इनके वो लगा कि ये अंग्रेज़ों के खिलाफ अब जंग करने जा रहे हैं तो हमें वहीं से एम्यूनिशन वगैरह मिलेगा, तो इन्होंने उस चीज़ का अरेंज कर दिया। प्लान क्या था इनका, प्लान ये था कि हम अपराइजिंग एक स्टार्ट करेंगे बाय गोरिल्ला फोर्सेस इंडिया में, और फोर्ट विलियम को जो कि कलकत्ता में था उसको क्या करेंगे, कब्जा उस पर करेंगे, और वहाँ से वहाँ पे जो आर्मी है क्योंकि उसमें इंडियंस भी थे वो म्यूटिनी करेंगे। तो ये प्लान था, लेकिन प्लान लीक हो गया बाय ट्रेटर।
अब बगा जतिन जो होता है, जतेंद्रनाथ मुखर्जी जो कि वेस्टर्न Anushilan Samiti का लीडर होता है, ये जाता है बालासोर, क्या इन्हीं आर्म्स को लेने के लिए, क्योंकि प्लान यही होता है, ये जाता है उड़ीसा कोस्ट पे इन आर्म्स को अरेंज किया होता है इनको लेने के लिए, लेकिन जब लीक हो जाता है तो पुलिस वहाँ पे हो पहुँच जाती है और उसको गोली मार दी जाती है। और क्वेश्चन कब? सितंबर 1915, सितंबर 1915। इसी टाइम पीरियड में ये जो रासबिहारी बोस था ये चला जाता है बाहर, कहाँ पे? ये चला जाता है लंदन। इसी 1915 की बात है। तो ये था जिमरमैन प्लान या जर्मन प्लॉट। होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। अगले लेक्चर में यही मिलिटेंट नेशनलिज्म या रिवोल्यूशनरीज की एक्टिविटीज़ देखेंगे महाराष्ट्र में, फिर पंजाब में, फिर फॉरेन में। तो तब तक के लिए धन्यवाद।